स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। मैं हूं सुरेंद्र और आप देख रहे हैं srajindia। इस वीडियो में हम जानेंगे RSCIT book के 12वें लेसन के बारे में, जिसका नाम है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल। यह इस लेसन का तीसरा और अंतिम भाग है। इस वीडियो में भी हम RSCIT के लिए 35 बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न लाए हैं, तो बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को भी शुरू करते हैं।
माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सेल डॉक्यूमेंट में सेल एड्रेस में क्या होता है? ऑप्शन ए कॉलम का नाम, ऑप्शन बी रो का नाम, ऑप्शन सी पहले रो फिर कॉलम का नाम और ऑप्शन डी पहले कॉलम फिर रो का नाम। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी पहले कॉलम फिर रो का नाम, क्योंकि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सेल डॉक्यूमेंट में सेल एड्रेस में पहले कॉलम का नाम होता है फिर रो का नाम आता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी पहले कॉलम फिर रो का नाम। इनमें से कौन एक्सेल फाइल को प्रदर्शित कर रही है? Option A tax 0102, option B S T W accounts, option C word documents और option D city and guidelines 1999। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए टैक्स 0102। एम एस एक्सेल में डाटा किस में रखा जाता है? Option A row, option B column, option C tables और option D none of the above. तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी टेबल्स, क्योंकि एम एस एक्सेल में डाटा टेबल्स में रखा जाता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option C tables. M S Excel 2010 में किन्हीं भी 5 स्टूडेंट की रिकॉर्ड का औसत ज्ञात करने के लिए कौन सा फॉर्मूला प्रयोग होता है? Option A max, option B min, option C average और ऑप्शन डी सम। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी एवरेज, क्योंकि एम एस एक्सेल 2010 में किन्हीं भी 5 स्टूडेंट की रिकॉर्ड का औसत ज्ञात करने के लिए या किसी भी संख्या का औसत ज्ञात करने के लिए एवरेज फॉर्मूले का प्रयोग किया जाता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी एवरेज। फॉर्मेट का एक कॉम्बिनेशन जिसमें कलर प्लेट, फॉन्ट, सेल और इफेक्ट शामिल उसे कहते हैं। Option A theme, option B box, option C layout और ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए थीम, क्योंकि फॉर्मेट का एक कॉम्बिनेशन जिसमें कलर प्लेट, फॉन्ट, सेल और इफेक्ट शामिल हो उसे हम थीम कहते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए थीम।
एम एस एक्सेल में किसी फंक्शन को डालने के लिए संक्षिप्त कुंजी प्रयोग में लाई जाती है। Option A shift plus F three, option B shift plus F four, option C shift plus F eight और option D shift plus F seven. तो इसका सही उत्तर है option A shift plus F three, क्योंकि एम एस एक्सेल में किसी फंक्शन को डालने की संक्षिप्त कुंजी शिफ्ट प्लस एफ फोर है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option B shift plus F four. Spreadsheet program में दो से अधिक सेलों के सिलेक्शन को कहा जाता है। Option A table, option B book, option C file और ऑप्शन डी शीट। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए टेबल, क्योंकि स्प्रेडशीट प्रोग्राम में दो से अधिक सेलों के सिलेक्शन को टेबल कहा जाता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए टेबल्स। यदि आप एम एस एक्सेल में को दबाते हैं तो आपके द्वारा अंकित संकेत को सेल अर्थात कोष्टक कंटेंट अर्थात विषय वस्तु के रूप में ग्रहण करता है। Option A enter, option B control plus enter, option C tab और ऑप्शन डी इंसर्ट। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए इंटर। यदि हम एम एस एक्सेल में इंटर को दबाते हैं तो अंकित संकेत को सेल कंटेंट के रूप में ग्रहण करता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option A enter. M S Excel में डाटा सॉर्टिंग का ऑप्शन किस टैब में उपलब्ध होता है? Option A home, option B formula, option C view और ऑप्शन डी इंसर्ट। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए होम, क्योंकि एम एस एक्सेल में डाटा सॉर्टिंग का ऑप्शन होम टैब में उपलब्ध होता है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए होम। एक वर्कशीट में आप चयन कर सकते हैं। ऑप्शन ए संपूर्ण वर्कशीट, ऑप्शन बी केवल रो, ऑप्शन सी एक साथ रो और कॉलम और ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी, क्योंकि एक वर्कशीट में हम संपूर्ण वर्कशीट को या केवल रो को या एक साथ रो और कॉलम तीनों को चयन कर सकते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी।
स्प्रेडशीट में डाटा कैसे ऑर्गेनाइज होता है? Option A lines and spaces, option B layers and place, option C height and width और option D row and column. तो इसका सही उत्तर है option D row and column, क्योंकि स्प्रेडशीट में डाटा रो एंड कॉलम में ऑर्गेनाइज होता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option D row and column. एक से अधिक क्रमिक सेलों का चयन करके उनको एक सेल में परिवर्तित करने की प्रक्रिया कहलाती है। Option A merge, option B orientation, option C portrait और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए मर्ज, क्योंकि एक से अधिक क्रमिक सेलों का चयन करके उनको एक सेल में परिवर्तित करने की प्रक्रिया को हम मर्ज कहते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option A merge. M S Excel 2010 में किस टैब में प्रूफिंग ग्रुप होता है? Option A review, option B insert, option C home और ऑप्शन डी डाटा। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए रिव्यू, क्योंकि एम एस एक्सेल 2010 में रिव्यू टैब में प्रूफिंग ग्रुप होता है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए रिव्यू।
आप एक्सेल में निम्न में से किस टूल का प्रयोग करेंगे जब वांछित परिणाम को प्राप्त करने हेतु यह ज्ञात करना हो कि किसी सेल का मान क्या होना चाहिए? Option A formula dating, option B research, option C track change और ऑप्शन डी गोल सीक। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी गोल सीक। जब हम एक्सेल में गोल सीक टूल का प्रयोग करेंगे तो वांछित परिणाम को प्राप्त करने हेतु यह ज्ञात करना हो कि किसी सेल का मान क्या है, तो इसके लिए हम गोल सीक का प्रयोग करेंगे। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option D goal seek. V lookup function निम्न में से क्या करता है? ऑप्शन ए ऐसे टेक्स्ट का पता लगाता है जिसमें वी हो। ऑप्शन बी इस बात का पता लगाता है कि एक सेल में वही टेक्स्ट है जो किसी दूसरे मेल में है। ऑप्शन सी संबंधित रिकॉर्ड का पता लगाता है और ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी संबंधित रिकॉर्ड का पता लगाता है, क्योंकि वी लुकअप फंक्शन का कार्य संबंधित रिकॉर्ड का पता लगाना है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी संबंधित रिकॉर्ड का पता लगाता है।
एक टेक्स्ट फील्ड में आप कैरेक्टर को इंटर कर सकते हैं। ऑप्शन ए 125, ऑप्शन बी 375, ऑप्शन सी 235 और ऑप्शन डी 255। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 255, क्योंकि एक टेक्स्ट फील्ड में हम 255 कैरेक्टर को इंटर कर सकते हैं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 255। वर्कशीट में सेलों का आयताकार समूह निम्न में से कौन सा है? Option A cell reference, option B cell formula, option C cell value और ऑप्शन डी सेल रेंज। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी सेल रेंज, क्योंकि वर्कशीट में सेलों का आयताकार समूह सेल रेंज होता है। तो इसका सही उत्तर है option D cell range. M S Excel 2010 में किसी कॉलम की डिफ़ॉल्ट चौड़ाई कितनी होती है? Option A 8.00 point, option B 8.43 point, option C 6.14 point और ऑप्शन डी 700 पॉइंट। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 8.43 पॉइंट, क्योंकि एम एस एक्सेल 2010 में किसी कॉलम की डिफ़ॉल्ट चौड़ाई 8.43 पॉइंट होती है। तो इसका सही उत्तर है option B. Split window option Excel के किस टैब में स्थित होती हैं? Option A view, option B home, option C page layout और ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए व्यू, क्योंकि स्प्लिट विंडो ऑप्शन एक्सेल के व्यू टैब में उपस्थित होती हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए व्यू। सामान्यतः ऑटोफिल फीचर ऑप्शन ए श्रेणी युद्ध आंकड़ों के क्रम को विस्तारित करता है, ऑप्शन बी सेल मानों के एक रेंज को स्वतः जोड़ लेता है, ऑप्शन सी वर्तमान सेल के डाटा को कॉपी करता है, ऑप्शन डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी वर्तमान सेल के डाटा को कॉपी करता है, क्योंकि सामान्यतः ऑटोफिल फीचर वर्तमान सेल के डाटा को कॉपी करता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी वर्तमान सेल के डाटा को कॉपी करता है।
इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट क्या है? Option A operating system, option B application program, option C utility program और ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी एप्लीकेशन प्रोग्राम, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट एक एप्लीकेशन प्रोग्राम है, तो इसका सही उत्तर है option B application program. M S Excel 2010 में किसी भी नई फाइल का डिफ़ॉल्ट नाम क्या होता है? Option A book one, option B book two, option C book three और ऑप्शन डी बुक फोर। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए बुक वन, क्योंकि एम एस एक्सेल 2010 में किसी भी नई फाइल का डिफ़ॉल्ट नाम बुक वन होगा, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए बुक वन।
निम्न में से कौन सा विकल्प इंसर्ट मेनू में मौजूद नहीं होता है? Option A header and footer, option B footnote, option C hyperlink और ऑप्शन डी बुकमार्क। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी फुटनोट, क्योंकि फुटनोट विकल्प इंसर्ट मेन्यू में मौजूद नहीं होता है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी फुटनोट। निम्न में से कौन सा एम एस एक्सेल 2010 में वैध सेल का पता है? Option A one A, option B A two, option C eleven और option D none of this. तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी ए टू, क्योंकि एम एस एक्सेल 2010 का वैध सेल पता ए टू है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option B A two. M S Excel में ए बी एस प्रकार्य प्रयुक्त होता है। ऑप्शन ए किसी संख्या का निरपेक्ष मान हेतु, ऑप्शन बी किसी संख्या का अमूर्त मान हेतु, ऑप्शन सी किसी संख्या का अर्चित मान हेतु और ऑप्शन डी ए बी एस एक फंक्शन अर्थात प्रकार्य नहीं है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए किसी संख्या का निरपेक्ष मान हेतु, क्योंकि एम एस एक्सेल में ए बी एस प्रकार्य अर्थात फंक्शन किसी संख्या का निरपेक्ष मान हेतु प्रयुक्त होता है, तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए किसी संख्या का निरपेक्ष मान हेतु।
M S Excel 2010 की एक वर्कशीट में कितने रो एंड कॉलम होते हैं? ऑप्शन ए दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर एंड सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी, ऑप्शन बी पैंसठ हज़ार पाँच सौ पैंतीस एंड दो सौ छप्पन, ऑप्शन सी ए और बी दोनों, और ऑप्शन डी ये सभी। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर एंड सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी, क्योंकि एम एस एक्सेल 2010 की एक वर्कशीट में दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर रो एंड सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी कॉलम्स होते हैं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर एंड सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी।
एम एस एक्सेल में हैश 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 क्या इंगित करता है? ऑप्शन ए फॉर्मूला गलत है, ऑप्शन बी सेल सुरक्षित हैं, ऑप्शन सी सामग्री छुपाया गया है और ऑप्शन डी सेल की सामग्री बहुत बड़ी होने के कारण प्रदर्शन नहीं किया जा सकता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी सेल की सामग्री बहुत बड़ी होने के कारण प्रदर्शन नहीं किया जा सकता है, क्योंकि एम एस एक्सेल में हैश हैश का मतलब सेल की सामग्री बहुत बड़ी होने के कारण प्रदर्शन नहीं किया जा सकता है। जब सेल की सामग्री का प्रदर्शन नहीं होगा तो उसमें हैश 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 दिखाता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी सेल की सामग्री बहुत बड़ी होने के कारण प्रदर्शन नहीं किया जा सकता है। एक वर्कशीट में रो तथा कॉलम टाइटल को होल्ड करने हेतु ताकि जब वर्कशीट को स्क्रॉल किया जाए तो वे स्क्रॉल ना हो, निम्न में से क्या उपयोग में लिया जाता है? Option A unfreeze panes command, option B freeze panes command, option C hold title command और ऑप्शन डी स्प्लिट कमांड। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option B freeze panes command, क्योंकि एक वर्कशीट में रो तथा कॉलम टाइटल को होल्ड करने हेतु ताकि जब हम वर्कशीट को स्क्रॉल करें तो वो स्क्रॉल ना हो, इसके लिए हम फ्रीज पेन्स कमांड का उपयोग करेंगे। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option B freeze panes command. Cell address कहाँ दिखाई देता है? Option A name box, option B formula bar, option C task bar और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए नेम बॉक्स, क्योंकि सेल एड्रेस नेम बॉक्स में दिखाई देता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए नेम बॉक्स।
शेषफल निकालने के लिए कौन सा फंक्शन उपयोग किया जाता है? Option A int, option B mod, option C trim और ऑप्शन डी लॉग। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी मूड, क्योंकि शेषफल निकालने के लिए मूड फंक्शन का उपयोग किया जाता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी मूड।
निम्न विधियों में से जो एक सेल की सामग्री को संपादित करने के लिए इस्तेमाल नहीं किया जा सकता है। ऑप्शन ए एल्ट कुंजी दबाने पर, ऑप्शन बी सूत्र पट्टी को क्लिक करना, ऑप्शन सी एफ टू कुंजी दबाने पर और option D cell double click करके। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए एल्ट कुंजी दबाने पर, क्योंकि दी गई विधियों में से हम सूत्र पट्टी को क्लिक करके एफ टू कुंजी दबाकर और सेल पर डबल क्लिक करके तीनों ही तरीके से हम सेल की सामग्री को संपादित कर सकते हैं, लेकिन एल्ट कुंजी दबाकर हम सेल की सामग्री को संपादित नहीं कर सकते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए एल्ट कुंजी दबाने पर।
किस टैब में आपको टेबल, ग्राफिक्स और हाइपरलिंक जैसे विशेष घटकों को जोड़ने की सुविधा मिलती है? Option A home, option B insert, option C page layout और ऑप्शन डी व्यू। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी इंसर्ट, क्योंकि इंसर्ट टैब में ही हमको टेबल, ग्राफिक्स और हाइपरलिंक जैसे विशेष घटकों को जोड़ने की सुविधा मिलती है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी इंसर्ट। फॉर्मूला में द्वारा अलग किए गए सेल एड्रेस के जरिए नॉन एग्जिस्टेंट रेंज का वर्णन होता है। Option A semicolon, option B comma, option C full stop और ऑप्शन डी कॉलन। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी कॉमा, क्योंकि फॉर्मूला में कॉमा के द्वारा अलग किए गए सेल एड्रेस के जरिए नॉन एग्जिस्टेंट रेंज का वर्णन होता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option B comma. M S Excel program में खानों की चौड़ाई और पंक्ति की लंबाई मापी जाती है। Option A inch, option B pixel, option C centimetre और ऑप्शन डी परसेंटेज। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए इंच, क्योंकि एम एस एक्सेल प्रोग्राम में खानों की चौड़ाई और पंक्ति की लंबाई इंच में नापी जाती है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए इंच।
Excel worksheet के चयनित अंश को आप कैसे प्रिंट करेंगे? ऑप्शन ए फॉन्ट के साइन अर्थात आकार बदलकर, ऑप्शन बी स्टेटस बार में जूम निर्देश का प्रयोग करके, ऑप्शन सी पेज बैक निर्देश का प्रयोग करके और ऑप्शन डी वर्कशॉप के जिस अंक को प्रिंट करना है उसे सेलेक्ट कर प्रिंट डायलॉग बॉक्स में सिलेक्शन विकल्प चुनकर। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी वर्कशॉप के जिस अंक को प्रिंट करना है उसे सेलेक्ट कर प्रिंट डायलॉग बॉक्स में सिलेक्शन विकल्प चुनकर। क्योंकि जब भी हमें एक्सेल वर्कशीट के किसी चयनित अंश को प्रिंट करना है तो इसके लिए हम वर्कशॉप के जिस अंक को प्रिंट करना चाहते हैं उसे सेलेक्ट कर प्रिंट डायलॉग बॉक्स में सिलेक्शन विकल्प चुनकर प्रिंट कर सकते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी वर्कशॉप के जिस अंक को प्रिंट करना है उसे सेलेक्ट कर प्रिंट डायलॉग बॉक्स में जाकर सिलेक्शन विकल्प चुनकर।
वीडियो पसंद आने पर लाइक वरना डिसलाइक ज़रूर करें और अधिक जानकारी के लिए हमें RSCIT book की नेक्स्ट वीडियो ये ज़रूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, जिससे कि आपको RSCIT की ऐसी वीडियो आपको मिलती रहे, जिससे कि आप RSCIT exam में बहुत ही अच्छे नंबर ला सके। तो तब तक के लिए सीखते रहिए srajindia के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thanks for watching and bye bye.